तो ये देखिए छोटे छोटे आम जो कि यहां पर आम के पौधे पे लगे हैं बाकी के फूल खराब हो गया है तो उनमें आम नहीं लगे तो ये देखिए दस से पंदरा छोटे छोटे आम दिख रहे हैं तो इस पौधे पे यहां आम लगे थे आम के पौधे के उपर में अगर आप कलम करते हैं तो तीन साल के बाद में आप फल ले सकते हैं पर ऐसे बड़े पौधे पे आप जैसे कलम करते हैं तो दो साल के बाद में भी फल ले सकते हैं क्योंकि फूट सप्ला है बहुत ही ज़्यादा रहता है और जो ग्रोथ होती है सा रहती है तो यह देखिए छोटे छोटे आम इस आम के फूल में लगे है देखिए इन फूलों में भी आम बन रहे हैं बहुत ही छोटे है यहां जो देख रहे हैं आप छोटे छोटे आम लगे है यहां केसर पौधे पर लगे हैं जो की हमने कलम किया था तो एक ही पौधे पर दो अलग-अलग भिरैटी होने के वज़े से दो अलग-अलग आम फलें गे तो आप इनी पौधे पर और भी कलम कर सकते हैं जून से लेके अक्टोमबर महने तक जो कि आम के पौधे पर कलम करने के लिए बहुत ही अच्छा मोसम होता है तो यहां देखिए अलग-अलग शाखाओं पर फूला है आम के और इन पर आम बन रहे हैं